हेलो बच्चों, करते हैं WORKSHEET नंबर 29। ये है क्लास नाइन्थ के लिए Science की WORKSHEET और 9 सितंबर 2020 के लिए आज की जो WORKSHEET है उसमें चैप्टर हमारा वही चल रहा है गति, लेकिन आज का जो टॉपिक रहेगा हमारा वो है दूरी, विस्थापन और चाल। सबसे पहले इसमें हमने जानना चाहिए कि मूल बिंदु क्या होता है। तो मूल बिंदु जैसा कि ज्ञान ने भी पूछा जिज्ञासा से, तो मूल बिंदु क्या होता है? मूल बिंदु होता है जहाँ से कोई भी दूरी के लिए आगे बढ़ा जाएगा, यानी कि जहाँ से हमारी, अ, ट्रैवल या जो गति है वो शुरू होगी। ठीक है, तो हमने अगर लिया पॉइंट ए और इस पॉइंट ए से मैं जाती हूँ बी तक, तो ये मेरा मूल बिंदु होगा। ठीक है, यहाँ से मैंने शुरू किया है चलना। उसके बाद ये तो हुई मूल बिंदु की बात। अब हम आते हैं आगे दूरी। तो दूरी क्या होती है? दूरी हमें पता है कि एक वस्तु द्वारा तय किए गए एक निश्चित पथ के माप को हम दूरी कहते हैं। ठीक है, कोई भी वस्तु कितनी दूरी तय करती है या कितनी आगे तक वो चलती है, कहाँ तक उसने अपना रास्ता तय किया है, उसका पथ कितना है, वो उसकी दूरी कहलाएगी। लेकिन दूरी जो है इसके बारे में दो बातें आप जानिए कि यह एक अदिश राशि है। अदिश राशि का मतलब क्या होता है, उसका डायरेक्शन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है, या इधर जा रहे हो आप, इधर जा रहे हो, डायरेक्शन से फ़र्क नहीं पड़ता। यह सदा धनात्मक होती है। धनात्मक होने का क्या मतलब है, वो हमेशा पॉजिटिव रहेगी। ठीक है, 2-3 किलोमीटर, मीटर, लेकिन ये नेगेटिव में कभी नहीं जाएगी, माइनस दो मीटर ऐसा कभी नहीं होगा, है ना। अब हम बात करेंगे कि इसका जो मान है वो शून्य नहीं हो सकता, वो शून्य नहीं होगी। तो ये तीन चीज़ें होगी दूरी के बारे में कि ये एक अदिश राशि है, सदा धनात्मक होती है, मान इसका शून्य नहीं हो सकता, और इसकी एसआई पद्धति के अनुसार इसकी जो यूनिट है वो होती है बच्चों मीटर, इसको मीटर में मापा जाता है। ठीक है, किसे, दूरी को। ओके, तो ये हो गई दूरी। किसी वस्तु द्वारा प्रारंभिक स्थिति, किसी वस्तु द्वारा प्रारंभिक स्थिति यानी कि मूल बिंदु, मूल बिंदु में भी बताया मैंने कि जब अगर ए से मैं बी जा रही हूँ तो ए जो है वो उसका मूल बिंदु होगा, क्योंकि यहीं से हमारी गति शुरू होगी। अंतिम स्थिति के बीच की दूरी के बीच तय की गई दूरी वो कुल दूरी कहलाती है। ठीक है, जबकि एक वस्तु द्वारा उसकी प्रारंभिक स्थिति से अंतिम स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी वो विस्थापन कहलाती है। ठीक है, अब इसको आप समझिए, जैसे कि ये पॉइंट ए है, ये आपका घर है, आप घर से स्कूल जाना चाहते हैं। ठीक है, तो आप घर से स्कूल गए सीधे, तो ये जो ए से बीच, ए से बी के बीच की दूरी है वो आपकी दूरी कहलाएगी। ठीक है, लेकिन आपके स्कूल तक जाने के लिए कोई शॉर्टकट भी हो सकता है, कोई लंबा रास्ता भी हो सकता है, इस तरीके से भी आप घूम के आ सकते हो। मान लो जाम लगा हुआ है तो आप ऐसे भी आ सकते हो। तो जो सबसे छोटी दूरी होगी, यानी कि जैसे यही वाली सबसे छोटी दूरी दिख रही है, ये क्या कहलाएगा, ये विस्थापन होगा।
ठीक है, सबसे कम दूरी जो होती है किसी भी जगह के बीचों में, किसी भी दो बिंदुओं के बीच में, वो क्या होती है? विस्थापन कहलाती है। और ये एक सदिश राशि होती है। विस्थापन के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो विस्थापन जो है वो एक सदिश राशि होती है, उसको, उसका दिशा से बहुत प्रभाव पड़ता है और ऋणात्मक होती है, शून्य भी हो सकती है। ये ऋणात्मक भी हो सकती है, धनात्मक भी हो सकती है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हमेशा ऋणात्मक ही होगी, ऋणात्मक, धनात्मक या शून्य भी हो सकती है। लेकिन एसआई पद्धति से इसकी भी जो यूनिट है वो कितनी, वो भी मीटर ही होती है। ठीक है, एक ही आपको डायग्राम दिया हुआ है, इससे आप थोड़ा समझ सकते हैं। अगर मैं तय करूं मेरे घर से, मैं अपनी इस स्थिति से यहाँ इस पॉइंट से मैं अपने घर तक जा रही हूँ, तो ये बच्चा जो यहाँ पर दिया हुआ है वो इस तरीके से मूव करेगा, ए बी और फिर सी, यानी कि उसने दूरी तय की टोटल तीन और चार मीटर, वो हो गया टोटल सेवन मीटर्स। ठीक है, लेकिन अगर मैं चाहूँ कि मैं सीधे घर जा रही हूँ ऐसे, ठीक है, तो ये ए से लेकर सी तक अगर मैं ऐसे जा रही हूँ तो ये मेरी न्यूनतम दूरी है, ये सबसे कम दूरी है। अब ये जो तरीका था जाने का ये थोड़ा लंबा था, तो जो न्यूनतम दूरी होगी ना बच्चों वो कहलाता है विस्थापन। ठीक है, और न्यूनतम दूरी क्या होगी यहाँ पे, फाइव मीटर, यहाँ नीचे लिखा भी हुआ है। ओके, अब न्यूनतम दूरी अगर आपको निकालनी होती है ऐसे, तो आप कैसे कर सकते थे इसको? आप देख रहे हो कि ये राइट एंगल ट्राइंगल है, आपने मैथ्स में किया है पाइथागोरस प्रमेय, उससे आप निकाल सकते थे कि ये इसका जो कर्ण है वो फाइव मीटर है। ठीक है, आगे चलें, आगे हम बात करेंगे कि चाल क्या होती है और इसका परिकलन कैसे करते हैं। ठीक है, किसी वस्तु द्वारा इकाई समय में तय की गई दूरी वो चाल कहलाती है और ये एक अदिश राशि है। इससे इसके ऊपर दिशा का कोई फ़र्क नहीं पड़ता किस डायरेक्शन में हो रहा है मूवमेंट। एसआई पद्धति के अनुसार इसे मीटर, इसे मीटर प्रति सेकंड में मापते हैं। ठीक है, चाल जो होती है यानी कि जो स्पीड होती है उसे हम मीटर पर सेकंड में मापते हैं। मीटर पर सेकंड ऐसे भी लिख सकते हैं या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो मीटर और एस के ऊपर माइनस वन यानी कि पर सेकंड। एक अदिश राशि है ये और अधिकतर अवस्था, अधिकतर अवस्थाओं में वस्तुएं असमान चाल में गति करती हैं। इनकी चाल को औसत चाल के रूप में व्यक्त करते हैं। ये तो हो गई सिंपल चाल की बात, लेकिन कई बार क्या होता है, कई अवस्थाएं ऐसी होती हैं जब वस्तुएं असमान चाल करती हैं, यानी कि ऐसे घूम घूम के आ रहे हैं। ठीक है, कहीं चले गए फिर वापस आए हैं, फिर वहाँ से घूम के और फिर पहुँच रहे हैं। ये औसत चाल कहलाएगी। यहाँ पर आप औसत चाल निकालोगे यहाँ इस केस में। और औसत चाल कैसे निकालेंगे उसका आपको फॉर्मूला याद करना है। फॉर्मूला क्या रहेगा, जैसे कि चाल का फॉर्मूला होता है, नॉर्मल चाल हम जब निकालते हैं तो उसमें हम क्या करते हैं, दूरी बटे समय करते हैं, है ना।
जितनी भी दूरी तय की हमने और कितना हमने समय लिया उस दूरी को तय करने के लिए, उसको यूज़ करते हैं फॉर्मूले में। इसी तरीके से औसत चाल का भी जो फॉर्मूला है वो क्या होगा, ऊपर दूरी ही आएगी लेकिन टोटल दूरी आएगी, कुल दूरी। उसमें नीचे भी समय ही आएगा लेकिन कौन सा समय आएगा, टोटल समय आएगा। ठीक है, तो ये हो गई औसत चाल। औसत चाल को हम इस तरीके से लिख देते हैं। ठीक है जी। किसी वस्तु की चाल की स्थिति उसके दूरी और समय के ग्राफ से भी दिखाई जा सकती है। किसी वस्तु का दूरी समय ग्राफ उसकी चाल दर्शाता है। ठीक है, अब दूरी और समय का ग्राफ, ग्राफ बनाने के लिए हमें दो एक्सिस चाहिए होते हैं। एक तरफ हम दूरी रखेंगे और एक तरफ हम समय रखेंगे। ठीक है, तो ग्राफ कैसे कैसे बन सकते हैं और कैसे उसे हमें पता चलेगा कि इसकी कैसी गति है। ठीक है, तो चलिए ग्राफ देखते हैं। आपका सबसे पहले जो ग्राफ दिया हुआ है उसमें आप देख रहे हो कि इधर आपको दिया गया है समय और इधर रखा गया दूरी। ठीक, अब ये जो ग्राफ आता है ना, बिल्कुल सीधी लाइन जो आती है, ये आती है एक समान गति की। एक समान गति की क्यों? कि जितना समय लिया उतनी फिर दूरी बढ़ रही है, समय लिया तो दूरी बढ़ रही है, समय लिया तो दूरी बढ़ रही है। ये समान गति होती है और इसमें सीधी रेखा वाला ग्राफ आता है। इसके बाद आप बात करोगे इसकी, इसमें आप देख रहे हो कि एक सीधी लाइन तो है लेकिन वो सीधी लाइन एक्स एक्सिस के पैरेलल है, बिल्कुल इसके साथ समानांतर चल रही है। तो ऐसी स्थिति में ये जो ग्राफ आता है, ये ग्राफ आता है विराम अवस्था में, जब कोई वस्तु कोई भी दूरी तय नहीं कर रही, बिल्कुल विश्राम अवस्था में है। ठीक है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखो समय तो आगे चलते जा रहा है लेकिन दूरी जो है वो एक ही पॉइंट पे अटक गई और आगे बढ़ती गई, समय कितना भी होता चला गया। तो इस अवस्था में क्या हुआ कि दूरी तो बिल्कुल भी तय नहीं हो रही, दूरी आगे चली ही नहीं, यहाँ जाते यहाँ जाते नहीं ना। तो दूरी का ग्राफ जो है, समय दूरी का ग्राफ अगर इस तरीके से आता है तो वो होती है विराम अवस्था में वस्तु का ग्राफ। एक और तीसरी तरह का ग्राफ होता है, इसको आप कॉपी में ज़रूर बनाएंगे सभी को। इसमें क्या होता है, असमान गति। अब असमान गति होगी तो ऐसे कर्वी एक आपको ग्राफ मिलेगा। ठीक है, तो जब कर्व आता है तो ये असमान गति होती है। चलते हैं क्वेश्चंस पर। स्वयं को जांचिए, दूरी तथा विस्थापन में अंतर स्पष्ट करना है। अब दूरी और विस्थापन में क्या अंतर है, चलिए। तो बच्चों दूरी और विस्थापन में आप लिखोगे पॉइंट्स कि किसी गतिमान द्वारा, किसी गतिमान वस्तु द्वारा तय की गई मार्ग की लंबाई को हम दूरी कहते हैं। उसने जितनी भी दूरी तय की वो उसकी दूरी कहलाएगी। उसने कितना भी लंबा मार्ग तय किया वो उसकी दूरी कहलाएगी। विस्थापन में क्या होगा, एक निश्चित दिशा में गतिमान वस्तु की अंतिम और प्रारंभिक स्थितियों के बीच न्यूनतम दूरी को हम विस्थापन कहेंगे। अगर मेरी ये वाली है मूल बिंदु, यानी कि ये मेरी प्रारंभिक स्थिति होगी ए पॉइंट, ये मेरा बी पॉइंट जो है यहाँ पर मुझे जाना था, मैं यहाँ गई और फिर वापस से मुझे अपने घर ही वापस आना है। ठीक है, तो मैं वापस कहाँ आ गई हूँ, पॉइंट ए पर आ गई हूँ ना।
यानी कि मेरी जो प्रारंभिक स्थिति थी वो ए थी और जो बाद वाली स्थिति है वो भी, अंतिम स्थिति जो है वो भी क्या है, वो भी ए है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इन दोनों के बीच में, ये इसी पॉइंट के बीच में कोई डिफरेंस है ही नहीं। इसका मतलब क्या हुआ बच्चों कि मेरी जो विस्थापन है वो यहाँ ज़ीरो है, मैंने कोई दूरी तय नहीं की। अगर अभी हमने बात की थी कि ये सदिश होती है, इसके ऊपर दिशा का प्रभाव पड़ता है, तो अगर मेरी स्थिति वही है, ठीक है, जहाँ से मैं चली थी वहीं मैं आ गई हूँ घूम फिर के, तो क्या होगा, यहाँ विस्थापन क्या होगा बच्चों, ज़ीरो होगा। ओके, अगला जो पॉइंट है कि ये केवल परिणाम परिमाण को व्यक्त करती है, यह परिमाण और दिशा दोनों को व्यक्त करती है। इसमें हम केवल इसकी वो बताएंगे थ्री मीटर, लेकिन यहाँ पर हमें दिशा भी साथ में बतानी होगी। अब ये एक अदिश राशि है, लेकिन विस्थापन एक सदिश राशि है, इस पर दिशा का प्रभाव पड़ता है। दूसरी, इसकी जो दूरी है वो सदैव धनात्मक होती है, हमेशा धनात्मक रहेगी, लेकिन विस्थापक, विस्थापन जो है वो धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है और शून्य भी हो सकता है। और यह वस्तु के द्वारा तय किए गए रास्ते पर निर्भर करती है, लेकिन यह वस्तु के द्वारा तय किए गए रास्ते पर निर्भर नहीं करती। हमें रास्ते से अगर कोई भी मतलब नहीं है, अगर हम घूम फिर के इसी पॉइंट पे वापस आ गए तो मेरा विस्थापन ज़ीरो हो जाता है। ठीक है जी, तो ये आपका क्वेश्चन नंबर वन हो गया। चलते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर टू ध्यान से समझिए। एक कार 20 मीटर की दूरी को पाँच सेकंड में करती है, उसके बाद वो फिर से 20 मीटर की दूरी और तय करती है और तीन सेकंड में तय करती है इस बार। तो कार की औसत चाल क्या होगी? ये पॉइंट, ये पॉइंट, पॉइंट की भी ज़रूरत नहीं है, आप वैसे भी कर सकते हो इसको सॉल्व। पहले कार गई यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, बीस मीटर की दूरी थी ये, और ये उसने की पाँच सेकंड में तय। लेकिन जब इस पॉइंट से वो वापस आती है तो दूरी कितनी थी, तब भी दूरी बीस मीटर ही थी, लेकिन टाइम कितना हो गया यहाँ पे बच्चों, तीन सेकंड का। ठीक है, तो हमें अब क्या निकालना है, इसका औसत चाल निकालनी है। अब औसत चाल में हमने किया था कि हम टोटल दूरी डिवाइडेड बाय टोटल समय करते हैं, तो टोटल दूरी कितनी होगी, टोटल दूरी यानी कि कुल दूरी आप लिखोगे, कुल दूरी बराबर बीस मीटर प्लस बीस मीटर यानी कि चालीस मीटर हो गया। इसके बाद हम लेंगे कुल समय। कुल समय बच्चों कितना था, पहले उसने पाँच सेकंड का समय लिया, दूसरी बार उन्होंने तीन सेकंड का समय लिया, टोटल हो गया आठ सेकंड। ठीक है, टोटल दूरी चालीस मीटर निकल आई और टोटल समय हो गया आठ सेकंड। अब हम निकालेंगे औसत चाल। औसत चाल बराबर चालीस डिवाइडेड बाय आठ, कितना आ गया, पाँच मीटर पर सेकंड। ठीक है, ये हो गया हमारा औसत चाल।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, चाल को परिभाषित करके उसका एसआई मात्रक लिखना है आपको। तो चाल की परिभाषा लिखिए। आप लिखेंगे चाल किसी दूरी, किसी वस्तु द्वारा इकाई समय में तय की गई दूरी वो चाल कहलाती है। कोई भी वस्तु इकाई समय में कितनी दूरी तय कर रही है वो उसकी चाल कहलाती है। चाल का जो मात्रक है, एसआई मात्रक क्या है इसका, मीटर पर सेकंड है। नोट कर लीजिए फटाफट। करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। दिए गए समय दूरी ग्राफ में वस्तु ए बी सी में किसकी गति की दर सबसे ज़्यादा है, सबसे अधिक है। ग्राफ आपको ये वाला दिया हुआ है और इस ग्राफ को देखकर ही आपने बताना है कि किसकी सबसे अधिक चाल है, सबसे अधिक स्पीड है, कौन सबसे ज़्यादा तेज़ चल रहा है। ठीक है, यही तो पूछा है किसकी गति की दर सबसे अधिक है। तो गति की दर किससे नापते हैं, समय से ही तो नापते हैं कि कितना समय वो ले रहा है। जो जितना कम समय लेगा वो उतनी ही तेज़ी से चल रहा है। ठीक है, तो अब इसमें आप क्या करोगे, कैसे पता करोगे आप, इसमें यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है दूरी और इधर है बच्चों समय दिया हुआ है, है ना। ठीक है, आप क्या करो, सीधी रेखाएं डाल लो यहाँ पे। ऐसे मैंने बी के लिए डाल दी, ए के लिए डाल दी और सी के लिए डाल दी। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा दूरी, दूरी इस तरफ बढ़ रही है। सबसे ज़्यादा दूरी किसने तय की है बच्चों, इसने, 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 यस ए ने की है। और सबसे कम समय, यानी कि यही बात हुई ना, जो सबसे कम समय में सबसे ज़्यादा दूरी तय करेगा वही सबसे तेज़ माना जाएगा, वही सबसे तेज़ चल रहा है, इस उसकी स्पीड सबसे ज़्यादा तेज़ है। तो समय किसने कम लिया है, एक पॉइंट ये, एक पॉइंट ये, एक पॉइंट ये, तो सबसे पहले ये है, इसने सबसे कम समय लिया है और ये कौन है, ये ए है, यानी कि ए जो है वो उसकी गति दर जो है वो सबसे ज़्यादा है। इस तरीके से आप ग्राफ से नापेंगे और बता सकते हो। तो इस डायग्राम को आप कॉपी में भी नोट कर लेना, ये मैंने जो आपको करके दिखाया आप इस तरीके से समझ सकते हो इसे और बता सकते हो। ठीक है, चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट WORKSHEET में।